Congress की पहली सूची में ही कोलायत से BhanwarSingh Bhati पर कांग्रेस ने दाव लगाया था। लगातार तीसरी बार कांग्रेस से टिकट मिला है। उनकी सफलता का प्रतिशत देखें तो दो बार वो चुनाव जीतने में कामयाब रहे हैं। उनसे हम बात करते हैं। सबसे पहले भाटी साहब, लगातार तीसरी बार पार्टी ने भरोसा जताया, क्या कहना चाहेंगे, क्रेडिट किसको देंगे आप?
देखिए, सबसे पहले तो मैं हमारे कांग्रेस पार्टी के शीर्ष नेतृत्व का आभार प्रकट करता हूं कि मुझे तीसरी बार कोलायत विधानसभा क्षेत्र से कांग्रेस का उम्मीदवार बनाया गया है। जहां तक क्रेडिट की बात है, मैं समझता हूं कि कोलायत विधानसभा क्षेत्र मेरा परिवार है और कोलायत विधानसभा क्षेत्र के मतदा-, मतदाताओं की भावना, कार्यकर्ता की भावना को ध्यान में रखते हुए यहाँ के लोगों का जो फीडबैक है वो पार्टी के पास जाता है और उसी के आधार पर कांग्रेस पार्टी ने मुझे उम्मीदवार बनाया है। तो मैं कोलायत के मतदाताओं को भी धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने मेरे ऊपर विश्वास किया और उसी विश्वास के बलबूते पर आज मुझे ये फिर से तीसरी बार कोलायत विधानसभा से मौका मिला है।
अच्छा, आपको क्यों जनता वोट देगी, क्यों लगता है आपको तीसरी बार भी? आपको होता है ना एंटी इनकम्बेंसी हो जाती है एक बार में, दो बार में, हालांकि कोलायत का इतिहास थोड़ा अलग रहा है, फिर भी
मैं आपको बताऊं, मैं 2013 में पहली बार विधायक बना। 13 से 18 तक Rajasthan में बीजेपी की गवर्नमेंट थी, लेकिन विधानसभा में सर्वाधिक सवाल पूछना, सबसे ज़्यादा क्षेत्र के मुद्दे उठाना, सबसे अधिक समय देना, उसका मेरा एक रिकॉर्ड बना है और मैंने कोलायत की हर समस्या को विपक्ष में रहते हुए उठाया। 2018 से 2023 का कार्यकाल है, उसमें चाहे मैं उच्च शिक्षा मंत्री रहा, चाहे ऊर्जा मंत्री रहा, मैंने ये पूरा प्रयास किया कि सरकार की योजनाओं का लाभ पूरे प्रदेश को मिले। उसके साथ साथ कोलायत विधानसभा क्षेत्र का सर्वांगीण विकास हो, क्योंकि कोलायत Rajasthan के और बीकानेर जिले के सबसे कम विकसित या विकास के मामले में पीछे रहे विधानसभा क्षेत्रों में था। तो मेरा ये पहले दिन से संकल्प था कि मैं कोलायत का विकास ज़्यादा से ज़्यादा कराऊं। Rajasthan के मुख्यमंत्री गहलोत साहब का पूरा आशीर्वाद मेरे ऊपर रहा। कोलायत विधानसभा क्षेत्र के लोगों की जो भी समस्याएं थी, उन तमाम मूलभूत समस्याओं का समाधान इन पाँच सालों में हुआ है। 2600 करोड़ रुपए के विकास के कार्य पिछले पाँच सालों में स्वीकृत किए गए और वो सारे के सारे काम चल रहे हैं। बहुत सारे मामलों में कोलायत आज Rajasthan के जो विकसित विधानसभा क्षेत्र है उनकी श्रेणी में भी आ गए हैं। जैसे आठ आठ कॉलेज है हमारे क्षेत्र में, करीब 500 से 1000 करोड़ रुपए की सड़कों का जाल बिछा है।
उन्होंने तो कहते हैं नाली, सड़कें, स्कूल तो खुलती रहती हैं।
देखिए, ये मूलभूत आवश्यकताएं हैं। यदि हम मूलभूत आवश्यकताएं क्षेत्र की पूरी नहीं कर सकते हैं, जो सामान्य समस्याएं हैं उनका यदि हम समाधान नहीं कर सकते, तो फिर हम प्रदेश स्तर की या राष्ट्रीय स्तर की समस्याओं के समाधान से जो गांव में बैठा हुआ व्यक्ति है, जो वार्ड में बैठा हुआ व्यक्ति है, उस, उसको उससे कोई लाभ नहीं मिलता। तो ये सड़क, नाली, पेयजल, सिंचाई, बिजली, शिक्षा, स्वास्थ्य, ये तमाम मूलभूत मुद्दे हैं। और
यानी आप विकास पर फोकस कर रहे हैं सीधे तौर पर, लेकिन क्या लगता है साहब, अन्य पिछड़ी जातियां जो हैं, आजकल बहुत बात चल रही है, ये जातियां आपके साथ आएंगी? क्योंकि कहा जा रहा है कि कोलायत का चुनाव इन सब पर बहुत डिपेंड करने वाला है।
देखिए, कोल, कोलायत की बात करो या पूरे प्रदेश की बात करो, कांग्रेस पार्टी सभी जातियों को साथ लेकर चलने वाली पार्टी है। और जहाँ तक आपने मूल ओबीसी की बात कही, चाहे एससी की बात कही, एससी एसटी की बात कही, सभी के लिए सामान्य वर्ग की बात कही, सब लोगों के लिए कांग्रेस ने काम किया है, हमारी अशोक गहलोत जी ने काम किया है। और जहाँ तक ओबीसी की बात कर रहे हैं तो मूल ओबीसी की आप बात कर रहे हैं तो आप देखिए बीकानेर डिवीज़न में ही हमारे डूंगरराम जी गैदर जो इस इलाके के बहुत ही एक तरह से वरिष्ठ नेता थे, कांग्रेस में सक्रिय थे, तो उन, उनको भी इस बार वहाँ से टिकट दिया गया है। तो कांग्रेस हर जाति को, हर धर्म को, सब लोगों को साथ लेकर चलने वाली पार्टी है और हमें मूल ओबीसी का भी सपोर्ट मिलेगा, ओबीसी का मिलेगा, एससी एसटी, जनरल, मुस्लिम, तमाम जातियों का, तमाम क्षेत्रों का मुझे समर्थन मिलेगा, कांग्रेस को समर्थन मिलेगा। और Rajasthan में इस बार जो कांग्रेस की सरकार है, मैं निश्चित रूप से कह सकता हूं कि अशोक गहलोत जी ने जो काम किया है उस काम के आधार पर और कांग्रेस की रीति नीति के आधार पर फिर से रिपीट होगी और विकास की यात्रा को जो हमने शुरू किया है, इस यात्रा को हम आने वाले पांच सालों में और आगे लेकर के जाएंगे। तमाम समस्याओं का हमने, ज्यादातर मुद्दों समस्याओं का हमने समाधान किया है। विपक्ष के लोगों के कामों की तुलना हमारे, उनको आपने पैंतीस साल तक मौका दिया है, मुझे आपने पाँच साल दस साल का जो दो पीरियड मुझे दिए है। मैं ये कहूँगा कि आप तुलना कर लें कि पिछले सत्तर सालों में जितने काम हुए हैं उससे इन पाँच सालों में जो काम हुए हैं वो ज़्यादा रहेंगे, और यदि ज़्यादा होते हैं तो मैं, मुझे आप आशीर्वाद दें। मैं कहना चाहूँगा कि मैं पूरी तरह से आश्वस्त हूँ कि कोलायत विधानसभा क्षेत्र में एक रिकॉर्ड बना है और कोलायत को आगे ले जाना, मेरा पहले भी ये संकल्प था कि कोलायत को विकसित विधानसभा क्षेत्र के रूप में आगे लाया जाएगा और मैं, मेरा ये संकल्प, इस संकल्प पर मैं कायम हूँ। आने वाले समय में इस प्रयास को जारी रखूंगा और आने वाले समय में कोलायत विधानसभा क्षेत्र Rajasthan का के विकसित विधानसभा क्षेत्रों की श्रेणी में आकर खड़ा होगा।
बहुत शुक्रिया। देखिए, BhanwarSingh Bhati साफ तौर पर जो उन्होंने बयान दिए उससे लग रहा है कि विकास के मुद्दे पर वो कोलायत का चुनाव पूरी तरह से लड़ना चाह रहे हैं। हमने बहुत सारे सवाल उनसे किए, उन पर लग रहे आरोपों पर बात की, पर उनका कहना यही था कि तुलना कीजिए जो पिछले 33-35 सालों में हुआ है वो और 10 सालों में हुआ वो। लेकिन देखिए, तुलना करना जनता का काम है, जनता ही ये सर्टिफिकेट देगी कि क्या BhanwarSingh Bhati जो कह रहे हैं वो सही है, जो विकास के दावे वो बता रहे हैं, जो बातें कह रहे हैं कि इतनी कॉलेजेस खोली हैं, क्या वाकई वो कॉलेजेस धरातल पर हैं, इतना सब कुछ हो पाया है, ये जनता को तय करना है। लेकिन पर्सन अजीम भुट्टा के साथ Laxman Raghav, first India news, Bikaner.